हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपका चतुर्दिक विकास हो, प्रगति हो, सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि हो, आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है आठ। तो आज खास तौर से आठ, सत्रह, छब्बीस तिथि की जो जन्म जातक हो तो उनका मूलांक होता है आठ। आठ नंबर के लोग काफ़ी संघर्ष करते हैं, संघर्ष करके आगे बढ़ते हैं। इनकी अपनी व्यक्तिगत कोई जीवन नहीं होता, दूसरों को आगे बढ़ाने में इनकी बड़ी भूमिका होती है। मेहनत करके परिवार के लिए, दूसरे के लिए काफ़ी मेहनत करके उनको आगे बढ़ाते हैं। और इस तरह के लोग संघर्ष करके आगे बढ़ते हैं। संघर्ष इनका गहरा नाता होता है। प्रॉपर्टी से लाभ होगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। दूर देश की यात्रा होगी, अचानक कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। देखा जाए तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक का कालखंड आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छा है। घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होगी, नया कार्य होगा, घर में नया मेहमान आएगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। पुनः जुलाई, अगस्त, सितंबर थोड़ा संघर्ष का रहेगा, चुनौतियां आ सकती हैं, हेल्थ को लेकर के चिंता हो सकती है। पुनः आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर अंतिम तीन महीने काफ़ी बेहतरीन है। उत्तरोत्तर विकास प्रगति होगा, चतुर्दिक विकास होगा, सुख के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी और संघर्ष समाप्त होगा। सावधानी क्या बरतनी है, गुस्सा नहीं करना है, कोई चीज़ कल पर नहीं टालना है और अंतरात्मा की आवाज़ को सुन के कार्य करना है। उपाय क्या करना है, आप संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, हनुमान जी को चोला अर्पित करें और हनुमान जी का हनुमान चालीसा का पाठ करें, अच्छा रहेगा। और मंगलवार के दिन क्या करें कि हनुमान जी को ये केसरिया कलर का सिंदूर ले लें और चमेली का तेल मिला करके उनके पैरों पर लेप लगावें। हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट, इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब हम बात करते हैं आज के दिन जन्मे जातकों के बारे में। आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनके जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई, ढेरों शुभकामनाएं। आपका जन्मदिन शुभ हो, मंगलमय हो, आपका चतुर्दिक विकास हो, प्रगति हो, सुख समृद्धि ऐश्वर्य में वृद्धि हो, आप पर भगवान भोलेनाथ की कृपा बरसे। Happy birthday. आज जिन दर्शकों का जन्मदिन है उनका मूलांक होता है आठ। तो आज खास तौर से आठ, सत्रह, छब्बीस तिथि की जो जन्म जातक हो तो उनका मूलांक होता है आठ। आठ नंबर के लोग काफ़ी संघर्ष करते हैं, संघर्ष करके आगे बढ़ते हैं। इनकी अपनी व्यक्तिगत कोई जीवन नहीं होता, दूसरों को आगे बढ़ाने में इनकी बड़ी भूमिका होती है। मेहनत करके परिवार के लिए, दूसरे के लिए काफ़ी मेहनत करके उनको आगे बढ़ाते हैं। और इस तरह के लोग संघर्ष करके आगे बढ़ते हैं। संघर्ष इनका गहरा नाता होता है। प्रॉपर्टी से लाभ होगा। रियल एस्टेट प्रॉपर्टी माइंस में अगर पूंजी निवेश करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद होगा। दूर देश की यात्रा होगी, अचानक कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। देखा जाए तो जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून तक का कालखंड आपके लिए आर्थिक दृष्टिकोण से बहुत ही अच्छा है। घर में सुख समृद्धि में वृद्धि होगी, नया कार्य होगा, घर में नया मेहमान आएगा और कई महत्वपूर्ण कार्य होने से मन प्रसन्न रहेगा। पुनः जुलाई, अगस्त, सितंबर थोड़ा संघर्ष का रहेगा, चुनौतियां आ सकती हैं, हेल्थ को लेकर के चिंता हो सकती है।
पुनः आपका अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर अंतिम तीन महीने काफ़ी बेहतरीन है। उत्तरोत्तर विकास प्रगत होगा, चतुर्दिक विकास होगा, सुख के संसाधनों में बढ़ोतरी होगी और संघर्ष समाप्त होगा। सावधानी क्या बरतनी है? गुस्सा नहीं करना है, कोई चीज़ कल पर नहीं टालना है और अंतरात्मा की आवाज़ को सुन के कार्य करना है। उपाय क्या करना है? आप संकट मोचन हनुमान जी की आराधना करें, हनुमान जी को चोला अर्पित करें और हनुमान जी का हनुमान चालीसा का पाठ करें, अच्छा रहेगा। और मंगलवार के दिन क्या करें कि हनुमान जी को ये केसरिया कलर का सिंदूर ले लें और चमेली का तेल मिला करके उनके पैरों पर लेप लगावें। हंग हनुमते रुद्रात्मकाय हुंग फट, इस मंत्र का जप करना आपके लिए अच्छा रहेगा। अब।